Hello everyone, good evening. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। Welcome to the BSP pharmacy. तो भाई जल्दी जल्दी आ जाइए, बहुत देर के बाद इंतज़ार आप लोग का ख़त्म हो गया है, हमारा भी। और भाई कल लाइव नहीं हो पाई थी कुछ इश्यूज़ के कारण, सो डोंट बी माइंड। लेकिन आज हम स्टार्ट कर रहे हैं फिर से अपना वही टॉपिक, skeleton system के अंदर जॉइंट्स हम लोग पढ़ रहे थे। जॉइंट्स के अंदर भी हमने पढ़ लिया था भाई, ती दो जॉइंट्स के बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। थर्ड जॉइंट जो हमारा है फ्रीली मूवेबल जॉइंट, जिसको हम बोलते हैं synovial joint. तो आज हमारा ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है, सभी को ये वाला पॉइंट तो क्लियर होना ही चाहिए। तो आज हम synovial joint के जितने भी पार्ट हैं सारे के सारे डिस्कस करने वाले हैं। साउंड कम आ रही है क्या?
हम बोलते हैं synovial joint. तो
साउंड तो बिल्कुल ठीक है, आप अपना वॉइस चेक कीजिए, अगर इधर तो ठीक आ रही है। थर्ड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर की माइक्रोबायोलॉजी की क्लास होगी दो दिन बाद। अब भी वॉइस कम आ रही है क्या? वॉइस कम आ रही है अभी भी? और हाँ जी, एक और इन्फॉर्मेशन मुझे देनी है। पंद्रह अगस्त मीन्स कल, कल से न्यू बैच स्टार्ट होने वाला था। तो बेटा जी वो कल से स्टार्ट नहीं होगा, because आज बहुत सारे स्टूडेंट्स को, मतलब आज भी कल भी दो तीन दिन से लगातार बच्चों के कॉल आ रहे हैं कि हम पैसों का अरेंजमेंट नहीं कर पा रहे हैं, हमें दो तीन दिन का वक्त और दे दीजिए न्यू बैच स्टार्ट करने के लिए। तो आप लोग की डिमांड पे ही जो न्यू बैच है वो पंद्रह दिसंबर से पोस्टपोन हो करके इक्कीस दिसंबर से न्यू बैच स्टार्ट होगा। तो इक्कीस दिसंबर से पहले सभी स्टूडेंट्स ज्वाइन कर लें, बाकी जो एक दो बच्चा रहेगा उसको हम अरेंज करवा लेंगे। लेकिन जो अब न्यू बैच स्टार्ट होगा वो इक्कीस दिसंबर से होगा, पंद्रह दिसंबर से नहीं होगा। ओके, लेकिन क्लास जितने बच्चे आज भी ज्वाइन हो चुके हैं, कल भी ज्वाइन हो चुके हैं, आप लोग को मटेरियल सारा मिलेगा। जो बच्चे मास्टर, मोस्टली सारे बच्चे मास्टर कोर्स में ज्वाइन हुए हैं, बी फार्मा मास्टर कोर्स में, तो बच्चों जितने बच्चों ने परचेज किया है, घबराना नहीं कि भाई कल से क्लास नहीं चली, जो बोल रहे हैं वो नहीं दे रहे हैं, ये ऐसी कोई बात नहीं है। अभी जो क्लासेस क्लासेस तो आपकी चलेगी, लेकिन स्टार्टिंग से यूनिट फर्स्ट से 21 दिसंबर से क्लास चलेगी। तब तक आप ऐसा कर सकते हैं, आप अपने कंटेंट में जा कर के नवंबर दिसंबर वाला फोल्डर सर्च करना, उस पर क्लिक करना और उसी के अंदर आपको चारों सब्जेक्ट स्टार्टिंग से ऑलरेडी लाइव रिकॉर्ड मिल जाएगी। जितनी भी अभी जो बैच चल रहा था, एक नवंबर से जो नया बैच हमारा चला था वो अब जाकर के ख़त्म हो जाएगा, पाँच सात दिन के अंदर ख़त्म हो जाएगा। तो भाई वो वाली अगर आपको वीडियोस देखनी है कंप्लीट उसमें लाइव हो चुकी है, एक नवंबर नवंबर दिसंबर वाले फोल्डर पे क्लिक करना, वहाँ पे आपको लेक्चर वन से सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो तब तक आप वो देख सकते हैं, नहीं तो आप जो रेगुलर टाइम टेबल वहाँ पे अपलोड है उससे आप लाइव क्लास अटेंड कर सकते हैं। और रही बात 21 दिसंबर से जो नया बैच शुरू होगा उसका टाइम टेबल आपको कब मिलेगा, वो मिलेगा जी आपको 19 दिसंबर की शाम को आपके कोर्स में अपलोड हो जाएगा और जो पुराना टाइम टेबल है वो डिलीट हो जाएगा, नया कोर्स का टाइम टेबल अपलोड होगा, तो आप वो 19 दिसंबर को आपको मिल जाएगा, अभी नहीं मिलेगा। टाइम टेबल चेंज हो गया क्या? नहीं, अभी कोई टाइम टेबल चेंज नहीं हुआ है। अभी बच्चों को इन्फॉर्मेशन दी जा रही है कि आप कहाँ से परचेज, जिन्होंने परचेस कर लिया आज तक, अभी भी समथिंग चार पांच बच्चे मास्टर कोर्स में ज्वाइन हुए हैं, तो वो अगर लाइव मेरी देख रहे हो तो उनको बता दूं घबराओ मत कि आपके आपके पास एक नोटिफिकेशन गया होगा, है ना, चैट सेशन में आप पढ़िए उस मैसेज को, घबराने वाली कोई बात नहीं है, पैनिक नहीं होना कि भाई कल बताया था और कल लाइव नहीं लें। लाइव होगी लेकिन न्यू बैच वाली नहीं होगी, न्यू बैच वाली लाइव 21 दिसंबर से होगी, क्योंकि आप लोग ही रिक्वेस्ट थोड़ा क्वांटिटी, नंबर ऑफ क्वांटिटी बच्चों की ज़्यादा आ गई थी कॉल्स पे कि थोड़ा अरेंजमेंट हम कर लें तो हम क्लास में पक्का ज्वाइन होंगे, तो आप लोग के लिए ही क्लास को थोड़ा पोस्टपोन करा गया है, क्योंकि सभी बच्चे चाहते हैं कि मैं स्टार्टिंग से वीडियो देखूं, स्टार्टिंग से लाइव अटेंड करूं। तो बच्चों आपकी वजह से ही सारी चीज़ें हो रही है, आप अगर जैसा बोलोगे वैसा हम करेंगे। जो चीज़ें आपको कंटेंट में कम लग रही है वो भी आप लोग हमसे बोल सकते हैं कि मैम ये हमारे हमें प्रोवाइड नहीं किया जा रहा है, वो आप कर। लेकिन अभी अगर आप इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बोलोगे कि आ चुका है मैसेज चैट में आ चुका है बच्चों के पास कि हमें इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, अभी हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन नहीं देंगे, बिकॉज आप लोग सिर्फ इम्पोर्टेंट के चक्कर में अपना सब कुछ गवा बैठते हो। जो आपको मेन पढ़ना रहता है, एक अच्छा स्टूडेंट कब माना जाएगा ये बोलो। इम्पोर्टेंट का क्या मतलब है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आप क्या समझ रहे हो भाई? पांच किसी कि, चलो आपके सब्जेक्ट की बात करते हैं, एच ए पी में हमारे टोटल पांच यूनिट है, पांच यूनिट में मान लो पचास टॉपिक है, ठीक है। अब आप उनमें से इम्पोर्टेंट क्या सोच रहे हो?
क्या सोचना चाहते हो उस इम्पोर्टेंट कि भाई हमें आठ दस क्वेश्चन मिल जाए, हम वो वो पढ़ लें, हमारा काम खत्म। तो बेटा अगर ये आपकी थिंकिंग है तो इसको अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल के बाहर बाहर फेंक दो। ये जो एक गंदगी वाला कीड़ा है ये आपके दिमाग में घुस चुका है। तो ये एक बहुत गलत बात होती है कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पे आप एक क्या रहते हो, उस पर ही निर्भर हो गए हो, उस पर डिपेंड नहीं रहना। बेटा पहले आप सारी चीज़ें पढ़ो, पचास टॉपिक है, एक बार देख लो सारे टॉपिक्स, उनको आ, समझो कि बताना क्या चाह रहा है सिलेबस आपका, क्या क्यों इम्पोर्टेंट है वो सारी चीज़ें। आप अगर अपनी लाइफ को ही लो, आप छोटे बच्चे थे, अब आप अट्ठारह बीस साल के हो गए हो, तो आप छोटे बच्चे से एकदम अट्ठारह बीस साल के हो गए क्या? आप स्किप मार के तो नहीं हुए ना, बाईपास करके धीरे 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 आप एक साल के हुए, दो साल के, तीन साल के, हर एक स्टेप चढ़ के ही तो आप आगे बढ़े हो। ऐसा तो नहीं हुआ कि आप डायरेक्ट एक साल से बीस साल के बन गए। तो भाई इस इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को जितना हो सके नेगलेक्ट करो, सारा सिलेबस पढ़ना चाहिए। लास्ट में रिवीजन के लिए या एक एक नज़र जिसे कहते हैं, एक नज़र मारने वाला वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कहलाता है। स्टार्टिंग में फोकस बना के ये मत चलो कि मैं इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पढ़ूंगा और मैं पास हो जाऊंगा। तो बहुत गलत धारणा है आप लोग की ये, इसको दिमाग में हमने नहीं रखना है। दिसंबर को बेसिक से पढ़ाओगे क्या मतलब? हाँ जी, 21 दिसंबर से न्यू बैच मतलब यूनिट फर्स्ट से क्लासेस चलेंगी, ठीक है। चलो आ जाते हैं हम पॉइंट पे। पढ़ रहे थे हम लोग जॉइंट्स के बारे में कि जॉइंट्स तीन तरीके के होते हैं, इमूवेबल जॉइंट, स्लाइटली मूवेबल और फ्रीली मूवेबल। स्लाइटली मूवेबल और इमूवेबल हम पढ़ चुके हैं, आज हमने डिस्कस करना है फ्रीली मूवेबल। फ्रीली मूवेबल को हम synovial joint बोलते हैं और synovial joint के काफ़ी सारे टाइप्स हैं। कौन कौन से हैं जी? प्लेन साइनोवियल या फिर ग्लाइडिंग जॉइंट हम इसको बोलते हैं। सेकंड है आपका hinge joint, third pivot joint, fourth condylar joint, fifth ellipsoid joint, seventh saddle joint and sorry sixth saddle joint, seventh ball and socket joint. तो ये सातों जॉइंट आपको synovial joint के अंदर पढ़ना है, जिसको हम क्या बोलते हैं, साइनोवियल डायाथ्रोसिस बोलते हैं। मैम फिर से रिपीट कर दीजिए। क्या रिपीट कर दूं भाई? हम जॉइंट्स के बारे में पढ़ रहे थे। जॉइंट्स तीन तरीके के होते हैं, इमूवेबल जॉइंट, स्लाइटली मूवेबल और फ्रीली मूवेबल। इमूवेबल में जल्दी फटाफट आंसर करेंगे। इमूवेबल में हमने क्या पढ़ा था, जल्दी बोलो। इमूवेबल के अंदर हमने क्या पढ़ा था?
इमूवेबल के अंदर हमने क्या पढ़ा था? फास्ट, रिप्लाइंग मी फास्ट, जल्दी से आंसर करिए फटाफट। तो भाई चलो बताते रहिए, आंसर करते रहिए। आज हम synovial joint की बात कर रहे हैं, तो ये सातों के सातों पॉइंट हमने देखने हैं synovial joints के अंदर, वन बाय वन करके एक एक देखेंगे। तो आप सबसे पहले आ जाइए यहाँ पे प्लेन साइनोवियल या फिर ग्लाइडिंग जॉइंट। क्या है? प्लेन साइनोवियल ग्लाइडिंग जॉइंट। तो प्लेन साइनोवियल ग्लाइडिंग जॉइंट क्या है? सिंपल आपको यहाँ पे दिख रहा है स्ट्रक्चर में स्लाइडिंग, स्लाइड कर रहा है। स्लाइड कैसे कर रहा है? ऐसे स्लाइड कर रहा है। तो यहाँ ये वाली पोजीशन आपकी कहाँ है? स्ट्रक्चर देख पा रहे हो? ये जी आपकी पोजीशन, आपकी ये जो फिंगर्स हैं, फिंगर्स में यहाँ पे ये स्लाइड कर रहा है ऐसे। स्लाइडिंग जॉइंट से ही आपको सिंपल समझ में आ रहा होगा। और प्लेन साइनोवियल, कोई ऐसी बोन नहीं है, बिल्कुल प्लेन है और एक बोन के ऊपर दूसरी बोन क्या करती है? स्लाइड करती है, राइट। क्या लिखा हुआ है? आर्टिकुलेटिंग सरफेस या फ्लैट और slightly curved, back and forth side to side movement may also allow rotation against one another. तो भाई यहाँ सिंपली ये लिखा है, एक बोन हमारी दूसरी बोन स्लाइड कर रही है, स्लाइडली रोटेट करती है ये, है ना बात क्लियर? हाँ जी, किसका क्या मैसेज आ रहा है? जस्ट एक, चलिए जी, back and forth and side to side movement. हाँ जी बिल्कुल, किसका आंसर है ये? संजय शुक्ला का। संजय शुक्ला, वेरी गुड। तो जी बच्चों सिंपली प्लेन जो जॉइंट है, प्लेन synovial joint है, उससे आप क्या समझ रहे हो? ये बिल्कुल प्लेन bones होती हैं और एक बोन दूसरी बोन पे, यहाँ हमारी ये फिंगर है, यहाँ पे स्लाइड करती है ये स्लाइड। भाई यहाँ पे स्ट्रक्चर देख लो किस तरीके की है, ये side to side, side to side movement करती है, है ना। इतना हार्ड नहीं है, बिल्कुल आसान है, लेकिन बस ये है कि आपको पता सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो यहाँ पे आपके कार्पल्स बोन में आपके कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट है जी? कार्पल्स में भी है, आपके फैलेंजेस में भी है, इंटीरियर एंटर कार्पल जॉइंट्स, यहाँ आप एग्जाम्पल में लिख सकते हो प्लेन या फिर आपका ग्लाइडिंग synovial joint कहाँ पे प्रेजेंट होता है जी? आपके कार्पल में। ये कैसा होता है? प्लेन होता है और ये स्लाइड मूवमेंट, मतलब एक डायरेक्शन में इस तरीके से एक बोन के ऊपर दूसरी बोन स्लाइड, स्लाइड की तरह आपको दिखती है, स्लाइड करती है।
कोई दिक्कत? Back and forth and side to side movement, ठीक है जी, आ जाओ आगे। अब आ गए हम अगले एग्जाम्पल में, ये कहाँ कहाँ और प्रेजेंट है। जस्ट ए सेकेंड, जैसे ही हम इसको पीछे करते हैं आपको यहाँ पे एरोमाइको एरोमायोक्लेविकुलर जॉइंट दिख रहा है। और भाई इसकी भी स्ट्रक्चर मैं आपको दिखा दूं। ये तीनों एग्जाम्पल किसके हैं जी? ग्लाइडिंग जॉइंट्स के। कहाँ कहाँ gliding joints, sorry sliding joint आपकी कहाँ कहाँ प्रेजेंट है। ये हो गई आपकी स्टीरियोकोस्टल जॉइंट, आपका एरोमाइको क्लेविकुलर जॉइंट और आपका स्टर्नोक्लेविकुलर जॉइंट। इन तीनों जगह पर आपके कौन सा जॉइंट प्रेजेंट है? स्लाइडिंग जॉइंट। तो यहाँ पे बोन में आप देख पा रहे हो कि किस तरीके से कौन सी स्ट्रक्चर में कहाँ पे बोन स्लाइड कर रही है। अब यहाँ हम एग्जाम्पल ले रहे हैं कि भाई ये हमारी कौन सी बोन है, जल्दी बोन का नाम बताओ फटाफट। आप पढ़ चुके हैं इस बोन का नाम, कौन बता रहा है जल्दी जल्दी। This one is triangular shape, क्या कहलाती है ये हड्डी? किसका आंसर सबसे पहले आता है? कौन आंसर सबसे पहले देगा? अभी तक किसी का भी आंसर नहीं आया जी। डॉग टिप्स बाय सुमित, अच्छा सुमित ने सबसे पहले आंसर दिया है स्कैपुला। फिर उसके बाद रूही, कामिनी, यादव, संजय, अविनाश, अतुल चौहान, ऋतिक धाकड़, ओके ठीक है जी। गोरे राजू, बहुत खतरनाक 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 नाम रखते हो आप लोग हैं। तो भाई यहाँ पे आप लोकेशन देख लीजिएगा सारी। आगे आ जाओ, हिंज जॉइंट। हिंज जॉइंट आपका angular opening and closing motion like hinge door. तो जैसे आप डोर को ओपन करते हो, हमारा कोई दरवाजा है, उसकी चौखट होती है और दो पल्ले होते हैं या कहीं एक पल्ला होता है, उसको हम ओपन करते हैं बंद करते हैं, ओपन करते हैं बंद करते हैं। तो हिंज जॉइंट क्या कर रहा है कि भाई यहाँ पे जैसे हम गेट को खोलते हैं और बंद करते हैं एक डायरेक्शन में, या तो हमने बाहर को खोला या फिर हम अंदर को खोलते हैं। तो यहाँ हिंज जॉइंट क्या होता है, या तो हिंज जॉइंट हमारे एल्बो में, हमारी नी में प्रेजेंट होता है, या तो हम इसको ऐसे मोड़ते हैं या फिर हम इसको ऐसे मोड़ते हैं। ये ऐसे तो मुड़ेगा नहीं, ऐसे अगर आप इसको ऐसे मोड़ना चाहोगे ये आपका पूरा पूरा का पूरा घूम जाता है एक डायरेक्शन में, लाइक हैमर लाइक स्ट्रक्चर होती है। समझ में आ रही है बात?
जी बिल्कुल, तो यहाँ पे स्ट्रक्चर आप देख पाते हैं किस तरीके से यहाँ पे नी जॉइंट में आपका हिंज जॉइंट प्रेजेंट होगा, आपके एल्बो में हिंज जॉइंट प्रेजेंट होगा। एक एक्सिस इसकी फिक्स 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 रहती है। अब कोई डोर है, आपका दरवाजा, जब उसको आप एक साइड से खोलते हो तो ऐसा तो होता नहीं कि भाई आज मेरा मन कर रहा है कि मैं इसको ऊपर से खोलूँ, नीचे से पकड़ा ऊपर से खोलूँ, फिर आज मेरा मन कुछ और कर रहा है मैं इसको दूसरे साइड से खोल दूँ, मतलब डायरेक्शन बदलने की कोशिश। लेकिन वो तो एक डायरेक्शन में आपका गेट फिक्स है, जिस डायरेक्शन में आपने खुलवाया है बंद करवाया होगा वहीं पे वो फिक्स रहेगा। तो हिंज जॉइंट में भी सीधा सीधा यही बात है कि आपने जिस डायरेक्शन में ये, जिस एक्सिस पे हमारा पॉइंट फिक्स है तो बोन की मूवमेंट भी उसी एक्सिस पे फिक्स रहेगी। हमारी हाथ की एल्बो की भाई ये फिक्स है, ऐसे इसको मूवमेंट करना है, तो ये अब इसकी कोई डायरेक्शन दूसरी चेंज नहीं हो सकती। जिस एक्सिस पे ये मूवमेंट कर रहा है उसी एक्सिस पे ये मूवमेंट करेगा, है ना। ठीक है, आगे आ जाओ जी, आगे आ जाओ। पाइवॉट जॉइंट, ठीक है जी, पाइवॉट जॉइंट में आप क्या देख रहे हो, आपका यूनी एक्सियल मोशन, इसका एक यूनी एक्सियल मोशन मोशन होता है, one bone articulating with a ring form by another bone. तो जो एक बोन है वो दूसरी बोन में फंसी हुई होती है। यहाँ आप एक स्ट्रक्चर देख रहे हो, हमारी एक बोन दूसरी बोन से इस तरीके से कनेक्ट रहेगी। ये वह एक हमारी बोन हो गई, दूसरी बोन इसमें घुस जाएगी, मतलब उसके अंदर अटैच रहती है, कनेक्ट हो जाती है। Bone are like ring form और अनदर फॉर्म। हाँ जी संजय, बिल्कुल, कोई दिक्कत वाली बात है। आप यहाँ पे देख सकते हो, ये जो हमारी एल्बो वाली और व्रिस्ट यहाँ से लेके यहाँ तक की जो bones होती है, दो बोन होती है ना इस हाथ में, रेडियस और अल्ना, तो जो रेडियस और अल्ना होती है वो यहाँ पे फिक्स रहती है। कौन से में? ह्यूमरस बोन में। ये भाई आपकी हाथ की हड्डी है, यहाँ से लेके यहाँ तक, क्या बोलते हैं इसको? ह्यूमरस। इससे नीचे दो हड्डियां होती हैं, रेडियस और अल्ना। इन दोनों के बीच में जो जॉइंट होता है वो कौन सा है जी? पाइवॉट जॉइंट। एक एक हड्डी के बीच में दूसरी हड्डी इस तरीके से फंसी हुई रहती है, उसको हम पाइवॉट जॉइंट बोल रहे हैं। उसी तरीके से नी में भी है, नी से नीचे जो नी से ऊपर वाला बोन है उसे क्या बोलते हैं? फीमर, मतलब जांघ की हड्डी। अब जो नी से आपके टार्सल्स तक हड्डी होती है उसको क्या बोलते हैं हम? दो हड्डियां रहती है ना हाथ की तरह, टीबिया और फिब्यूला। तो वहां भी नी जॉइंट में भी आपका पाइवॉट जॉइंट होगा, एक हड्डी इस शेप में, उसके साथ दूसरी हड्डी यहाँ फंसी हुई रहेगी और एक और यहाँ रहेगी, दो हड्डी होती है। फिर इन दोनों को हम इस तरीके से, ये हमारा हाथ इस तरीके से मूवमेंट कर पाता है इस पाइवॉट जॉइंट के कारण। तो यहाँ पे ये स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, क्लियरली शो हो रहा है। तो ये जी हो गया आपका पाइवॉट। अब आ जाते हैं हम आगे, कॉन्ड्यूलर जॉइंट या फिर उसको हम बोलते हैं एलिप्सॉइड जॉइंट। क्लियर? तो इसमें क्या है, सीधा सीधा दिख रहा है भाई, एक कप है और उसके ऊपर एक बॉल रख दी है। क्या दिख रहा है? एक कप है और एक बॉल रखी गई है। तो ये आपको स्ट्रक्चर कहाँ दिख रही है? ये स्ट्रक्चर जो ये हमारी उंगलियां हैं, मतलब फिंगर्स है, ये मोटे मोटे थोड़े थोड़े ऊपर को उभरे हुए रहते हैं आपकी फैलेंजेस में। तो ये फैलेंजेस में जॉइंट होते हैं। कौन से? एलिप्सॉइड जॉइंट। तो यहाँ सीधी सीधी देख रहे हो, एक हड्डी होगी आपकी कप की तरह और एक हड्डी होगी आपकी जिसपे बॉल, मतलब कप पे बॉल रखा हो, तो उसको हम एलिप्सॉइड जॉइंट बोल रहे हैं, जो आपके ये फैलेंजेस में प्रेजेंट होता है। आगे जी सैडल जॉइंट। सैडल जॉइंट आपका biaxial motion, one bone is saddle shape and other fit into a carpo metacarpal joint. अब जी कार्पो या फिर कार्पल हम जिसे बोलते हैं, मेटाकार्पल जिसे बोलते हैं, वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है? जल्दी बोलो। हाथ में, हाथ में मेटाकार्पल यहाँ पे प्रेजेंट होता है। मीन्स ये वाले आपकी जो हड्डियां हैं वो कौन सी है? मेटाकार्पल है। अब इसमें जो सैडल जॉइंट है वो आपके इस लोकेशन पे, मतलब ये आपकी फैलेंजेस हो गई, सॉरी ये आपकी मेटाकार्पल हो गई, ये तो आपकी कौन सी होगी? फैलेंजिस। फैलेंजिस में कौन सा जॉइंट होता है? Pivot joint. अब यहाँ पे मेटाकार्पल, मेटाकार्पल मतलब ये वाला हिस्सा, और ये कौन सा हिस्सा है? ये आपका कार्पल। कार्पल मतलब आपकी वरिष्ठ, ये आपकी कलाई वाली, ये गट्टा जिसे हम बोलते हैं, यहाँ पे प्रेजेंट होती है कार्पल्स। तो इन कार्पल्स के बीच में और इन मेटाकार्पल्स के बीच में कुछ इस तरीके का जॉइंट होता है, दिख रहा है आपको, ऐसे फंस जाता है। तो हमारी हड्डियां यहाँ पे इस तरीके से फंस रही हैं। देखो स्ट्रक्चर देखना ध्यान से, इसकी शेप थोड़ी कुछ इस तरीके की है, कॉनकेव शेप की इसकी, और उस वाली हड्डी की शेप की कुछ इस तरीके की है। तो ये दोनों ऐसे और ऐसे, मतलब इस तरीके से फंसी हुई है, ऐसे फंसी हुई है, दिख रहा है। एक हड्डी हमारी ऐसे हो गई, दूसरी हमारी हड्डी ऐसे हो गई। तो ये आपके सैडल शेप में है जो आपस में फंसी हुई रहती है। कहाँ पे प्रेजेंट है जी? कार्पल और मेटाकार्पल के बीच में।
क्लियर? ठीक है, आगे आ जाओ। अब आ जाते हैं हम आपके sixth ball and socket joint पे। Ball like surface of one bone fit into cup like depression of other bone. तो यहाँ पे बॉल एंड सॉकेट जॉइंट कहाँ पे प्रेजेंट होता है? आपके शोल्डर में। यहाँ पे इसको आप फ्रीली किधर भी, इधर भी, इधर भी पूरा गोल गोल भी घुमा लेते हो, क्योंकि जो इसकी स्ट्रक्चर है वो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। यहाँ एक सॉकेट बना हुआ रहता है कॉनकेव शेप का, मतलब इस हड्डी में, ये जी आपकी कॉनकेव शेप की सॉकेट हो गई ये, मतलब एक हड्डी तो हमारी कॉनकेव शेप की होगी और एक हड्डी होगी, होगी हम कॉन्वेक्स बोल सकते हैं, है ना, इधर से उभरी हुई, इधर से उभरी हुई, तो ये बॉल की तरह स्ट्रक्चर है हमारी। दूसरी वाली कैसी स्ट्रक्चर है? बॉल की तरह। तो यहाँ हम इसको बॉल बना देते हैं। बन गई जी हमारी बॉल? हाँ बिल्कुल बन गई। तो ये हमारी बॉल अटैच है सॉकेट से। सॉकेट क्यों बोल रहे हैं भाई? सॉकेट में आके अटैच हो रहा है हमारी दूसरी हड्डी। तो यहाँ पे ये बॉल वाली शेप की हड्डी जाकर के सॉकेट में अटैच होती है, इसलिए हम इसको बॉल एंड सॉकेट जॉइंट बोलते हैं। और ये प्रॉपरली इस तरीके से पूरा घूम जाता है, ये जी हमारा पूरा घूम जाता है। मान रहे हो? हाँ जी बिल्कुल। हाँ जी, हिप जॉइंट भी यही होता है, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। दो जगह ये प्रेजेंट होता है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट, आपके शोल्डर में और आपके हिप में, जिससे आपकी जांघ की हड्डी और सॉरी जो हिप की हड्डी है वो अटैच रहती है। हिप में सॉकेट बना हुआ रहता है और आपके फीमर में बॉल बनी हुई रहती है, तो फीमर जाकर के हिप बोन से अटैच होती है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, दिक्कत वाली बात बिल्कुल इजी है, कुछ समझाने वाली बात नहीं है। स्ट्रक्चर देखो, सारी चीज़ें समझ में ही आ रही है। ओ भैया ये तो पूरा ख़त्म हो गया है। कल हम शुरू करेंगे एक नया टॉपिक, बिल्कुल सिंपल है, बॉल synovial joint का। अब जो हम कल शुरू करेंगे एक नया टॉपिक शुरू करेंगे, इससे आगे वाला टॉपिक कौन सा टॉपिक है? कौन सा टॉपिक है भाई? सब कुछ बड़ी बात। क्या बोल रहे हो अमित चौहान? फ्लूइड, ब्लड, अच्छा ब्लड के बारे में, राइट। तो भाई कल थोड़ा सा प्रिपेयर होके आना, पहले क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसके बाद हम टॉपिक को स्टार्ट करेंगे, है ना।
चलिए भाई, आज तो हमारा छोटा सा टॉपिक बचा था, ख़त्म हो गया है। कल हम थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ेंगे बॉडी फ्लूइड या फिर ब्लड के बारे में, है ना। तो भाई कल प्रिपेयर रहना। चलिए ओके, टेक केयर। लाइव आज जल्दी एंड कर देते हैं। चलिए जी, take care, bye bye. Ma'am class का टाइम कितना रहेगा? क्लास का टाइम बेटा वही है, शाम को छः बजे से ही है। आज आ, कुछ वर्क था जिसके कारण मेरी क्लास लेट हुई है, सर की क्लास पहले ही हो गई थी। क्लास का सेम ही टाइम है, शाम को छः बजे से सात बजे का, तो उसी टाइम पे HAP की क्लास होगी। आज बस कुछ इशू के कारण बस हो गया, थोड़ा सा वर्क ज़्यादा था उसके कारण लेट हो गया, नहीं तो किसी का कोई क्वेरी हो, अगर कोई क्वेरी पूछना चाहता है तो पूछ सकता है। किसी की कोई क्वेरी है तो पूछ सकता है। क्वेरी नहीं है तो हम फिर जा रहे हैं। चले ठीक है, टेक केयर। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो भैया जाके लाइक कर दो, लाइक कमेंट भी कर दो, वीडियो आपको कैसी लग रही है। मुझे तो एक भी कमेंट दिखता नहीं है अपने कमेंट सेक्शन में कि मैम ने ठीक पढ़ाया, ख़राब पढ़ाया, कि कुछ गलत था या एक्स वाई जेड फलाना ढिंकाना, लेकिन कुछ नहीं बताते हैं, कुछ तो बोल दिया करो। चलो टेक केयर, बाय बाय। बात नहीं करनी है मुझे आपसे, बाय।